नमस्कार दोस्तों, BYJU'S government exam prep channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम 13 दिसंबर 2020 के समाचार विश्लेषण आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू अखबार के प्रमुख आलेखों की हम समीक्षा करेंगे और उसमें प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा से संबंधित प्रश्न भी आपको प्रैक्टिस के लिए दिए जाएंगे। हम अपनी पहली न्यूज़ पर आते हैं और ये वेस्टर्न सहारा पश्चिमी सहारा के संबंध में है। Western Sahara on edge after Israel Morocco deal. इसको हम प्री के एक न्यूज़ के रूप में डिस्कस कर चुके हैं। आज इसको मेंस के पर्सपेक्टिव में हम देखते हैं। मोरक्को और इसराइल की जो डील हुई है उसके अनुसार दोनों देश शांति समझौते के द्वारा आपस में एक दूसरे के साथ संबंधों को मजबूत करेंगे। और मोरक्को ने इसराइल के साथ जब ये डील की है तो इसमें एक शर्त यह है कि मोरक्को के द्वारा पश्चिमी अफ्रीका का ये क्षेत्र है, इसे आप ग्रीन पार्ट में देखें तो यहाँ पर जो उसका नियंत्रण है उसको एक तरह से अमेरिका की मान्यता प्राप्त हो जाए, क्योंकि मोरक्को के द्वारा लंबे समय से इस इलाके पर अपना नियंत्रण करने का प्रयास किया जा रहा है। तो आप कह सकते हैं कि गिव एंड टेक वाली डील है, जहां पर इसराइल के साथ मोरक्को संबंध सामान्य करेगा तो मोरक्को का ये जो यहाँ पर कब्जा है इसको एक तरह से अमेरिका के द्वारा मान्यता देने की बात कही जा रही है। अगर ऐसा होता है तो आप कह सकते हैं 1975 के बाद से जो विवाद चल रहा है, 1991 में जो युद्ध विराम हुआ था जिसमें मोरक्को की सेना और साथ साथ पोलिसारियो फ्रंट, जो यहाँ की सहरावी जो जनजाति है उनका एक तरह समूह है जो प्रमुख रूप से मोरक्को की सेना के खिलाफ एक यहाँ पर सशस्त्र संघर्ष चला रहे हैं, जिससे कि पश्चिमी सहारा के इलाके से मोरक्को का नियंत्रण समाप्त किया जा सके। तो ये जो 1991 में युद्ध विराम हुआ था ये खतरे की स्थिति में आ गया है, क्योंकि पोलिसारियो फ्रंट ने धमकी दी है कि अगर ऐसा कुछ होता है कि मोरक्को का ये जो नियंत्रण है इसको वैधानिक कर दिया जाता है या सभी मान्यता देते हैं तो उनके द्वारा संघर्ष जो सशस्त्र रूप में है वो शुरू कर दिया जाएगा। तो ये एक तरह से पश्चिमी अफ्रीका में स्थिति को बहुत ज्यादा खतरनाक बना रहा है। जबकि अगर हम देखें तो इसका दूसरा पक्ष ये है कि मोरक्को जो अरब देशों का एक हिस्सा भी है और इसके पहले इसराइल के द्वारा अगर हम देखें तो यूएई, उसके साथ साथ बहरीन और सूडान अफ्रीका में इनके साथ समझौता किया गया है। तो इसराइल का अरब देशों के साथ में जो समझौता है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। इसी क्रम में मोरक्को के साथ भी इसराइल का ये समझौता हुआ है। तो अरब इसराइल संबंधों में एक सामान्यता आएगी और पश्चिम एशिया में शांति स्थापना में मदद मिलेगी। लेकिन इसका एक दूसरा नकारात्मक पक्ष दिख रहा है कि पश्चिमी अफ्रीका का जो क्षेत्र है वहां पर एक तरह से स्थितियां काफी असमंजस भरी होने वाली हैं और जल्दी यहाँ पर युद्ध जैसी संभावनाएं भी बन सकती हैं। तो इसी कंसर्न में अगर हम आर्टिकल को देखें तो ध्यान रखें मोरक्को और यहाँ पर इसराइल का ये समझौता है, इस समझौते का जो प्रमुख रूप से आप कह सकते हैं अरब इसराइल समझौते जो हैं उन्हीं की एक कड़ी में है, जहां पर यूएई, बहरीन और सूडान के साथ पहले समझौता हो चुका है और उसी के बदले में, इस डील के बदले में एक तरह से पश्चिमी सहारा पर जो मोरक्को का नियंत्रण है वो अमेरिका के द्वारा स्वीकार किया गया है। अमेरिका का स्वीकार करना पश्चिमी सहारा पर मोरक्को के नियंत्रण को और ज्यादा वैधता प्रदान करेगा। इस समस्या के अगर हम ऐतिहासिक पक्ष पर जाएं तो पश्चिमी सहारा एक स्पेनिश कॉलोनी है, यानी स्पेन का यहाँ पर नियंत्रण था और जो सहरावी है वो यहाँ की प्रमुख जनजाति हैं। 1975 में स्पेन की ये जो कॉलोनी थी उस समय इसको स्पेनिश सहारा के नाम से जाना जाता था। तो वहां से स्पेन ने अपने आप को हटने के लिए एक तरह से एक निर्णय लिया और स्पेन ने यह समझौता किया मोरक्को और मॉरिटानिया के साथ में। अगर आप मैप के पार्ट पर देखें तो मोरक्को और ये साथ में आपका कंट्री है मॉरिटानिया। तो इन दोनों के साथ में स्पेन ने डील किया कि 1975 के पार्ट पर कि 28 फरवरी 1976 के पहले पहले स्पेन पश्चिमी सहारा का जो क्षेत्र है उसको खाली कर देगा। और तब तक के लिए एक व्यवस्था क्या बनाई गई कि मोरक्को और मॉरिटानिया की तरफ से एक एक डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया जाएगा और स्पेन की तरफ से जो गवर्नर होगा वो शासन करेगा पश्चिमी सहारा पर। तो 1975 से 28 फरवरी 1976 के बीच का जो समय था उसमें एक तरह से आप कह सकते हैं मोरक्को और मॉरिटानिया का नियंत्रण था पश्चिमी सहारा पर स्पेन के साथ साथ। और ये कहना कि मोरक्को और मॉरिटानिया का इस क्षेत्र पर नियंत्रण करने का जो प्रयास था उसको एक वैधता प्रदान करता था। अब ये जो यहाँ समझौता हुआ था उसका अल्जीरिया और पोलिसारियो फ्रंट है उन्होंने विरोध किया। अल्जीरिया अगर हम देखें तो ये भी एक पड़ोसी देश है और जो लोग पश्चिमी सहारा से भाग कर गए हैं, मोरक्को का जब हमला हुआ तो बड़ी संख्या में जो शरणार्थी हैं वो भी अल्जीरिया में रह रहे हैं। सहरावी जनजातियों का जो विद्रोह हुआ उन्होंने अपना एक संगठन बना लिया पोलिसारियो फ्रंट, जिसके द्वारा मोरक्को का जो अतिक्रमण हो रहा था एक तरह से पश्चिमी सहारा पर, उसका विरोध किया गया। अल्जीरिया और पोलिसारियो फ्रंट की बात करें तो इन दोनों के द्वारा एक तरह से पूर्ण रूप से विरोध किया गया मोरक्को और मॉरिटानिया की जो डील हुई स्पेन के साथ। स्पेन के द्वारा जो डील की गई थी वो 28 फरवरी 1976 को एक तरह से ये कहती थी कि स्पेन ये जो इलाका पश्चिमी सहारा का इसको खाली कर देगा। लेकिन उसके एक दिन पहले अगर हम देखें तो 27 फरवरी 1976 को पोलिसारियो फ्रंट के द्वारा घोषणा की गई एक रिपब्लिक बनाने की और उन्होंने इसका नाम रखा Sahrawi Arab Democratic Republic SADR। SADR को अगर हम देखें तो बहुत सारे अफ्रीकी देशों का एक तरह से मान्यता प्राप्त है, यानी अफ्रीका के बहुत सारे देश हैं वो सहरावियों का जो पोलिसारियो फ्रंट है उनका नियंत्रण मानते हैं पश्चिमी अफ्रीका पर। इसी के साथ साथ सहरावी अरब डेमोक्रेटिक रिपब्लिक यानी एसएडीआर ये अफ्रीकी संघ का भी सदस्य है। अफ्रीकी संघ जो अफ्रीकी देशों का एक तरह के समूह है। तो यहाँ पर आप देखें एसएडीआर को काफी हद तक मान्यता प्राप्त है, लेकिन अभी भी मोरक्को की स्थिति यहाँ पर मजबूत बनी हुई थी। 1975 और 76 का ये जो पूरा समझौता और विवाद हो रहा है उसके थोड़ा पहले अगर हम जाएं तो 1974 के पार्ट पर जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है उन्होंने अपना एक निर्णय पश्चिमी सहारा के संबंध में दिया और उनका यह कहना था कि मोरक्को या मॉरिटानिया इनका किसी भी तरह का अधिकार पश्चिमी सहारा पर नहीं बनता है। लेकिन उसी के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने एक निर्णय यह भी दिया कि पश्चिमी सहारा में कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर कुछ जनजातियां हैं जो मोरक्को के सुल्तान को अपना एक तरह से शासक मानती हैं। इसी तथ्य को एक तरह से मोरक्को ने माना और उनका ये मानना है कि जो पश्चिमी सहारा का क्षेत्र है उस पर मोरक्को का नियंत्रण होना चाहिए। और इसी कारण से जो उस समय के मोरक्को के सुल्तान थे हसन द्वितीय, उन्होंने अपनी सेना को भेजकर एक तरह से यहाँ पर पश्चिमी सहारा में बड़े इलाके पर कब्जा कर लिया। अगर हम वर्तमान में देखें तो ये पूरा ग्रीन पार्ट है जहां पर नियंत्रण है मोरक्को की सरकार का। यहाँ पर अगर हम देखें तो पश्चिमी सहारा के लिए एक त्रिकोण का संघर्ष था, मोरक्को, मॉरिटानिया और पोलासारियो फ्रंट। ये जो त्रिकोण संघर्ष था मोरक्को, मॉरिटानिया और पोलासारियो फ्रंट के बीच में, इसमें से 1979 में यानी 1975 में जो विवाद शुरू हुआ, उसके चार साल का जो विवाद चलता रहा, युद्ध की स्थिति चलती रही पोलासारियो फ्रंट, मोरक्को और मॉरिटानिया के बीच में। मॉरिटानिया ने अपने को दक्षिणी भाग से, यानी ये जो क्षेत्र था जहां पर मॉरिटानिया का नियंत्रण था, वहां से उन्होंने अपने आप को अलग कर लिया। तो एक तरह से आप कह सकते हैं मॉरिटानिया इस विवाद से अलग हट गया और मोरक्को का जो प्रभाव है और बढ़ गया, क्योंकि मॉरिटानिया ने जहां जहां से अपने स्थान खाली किए उन जगह पर मोरक्को ने तेजी से नियंत्रण किया। तो मोरक्को और पोलासारियो फ्रंट दो प्रमुख एक तरह से शक्तियां यहां पर बची जो पश्चिमी सहारा के लिए आपस में लड़ाई कर रही थी, क्योंकि 79 के बाद से मॉरिटानिया यहां से अलग हट गया। ये जो आपका 76 के पार्ट से एक तरह से विवाद चल रहा था, ये 1991 तक चलता रहा और 91 में आगे युद्ध विराम किया गया और युद्ध विराम के बाद एक तरह से आत्मनिर्णय करने का अधिकार दिया गया पश्चिमी सहारा के लोगों को, यानी एक तरह का जनमत संग्रह, रेफरेंडम कराया जाएगा और वहां के लोग निर्णय लेंगे कि वो किस स्थिति में जाना चाहते हैं, पोलासारियो फ्रंट के साथ में या एक तरह से मोरक्को के शासन में। लेकिन जब ये युद्ध विराम किया गया तो आप ध्यान रखें पश्चिमी सहारा का लगभग 80 परसेंट भाग है वो मोरक्को के नियंत्रण में चला गया और बड़ी संख्या में इस युद्ध के कारण जो शरणार्थी हैं वो पड़ोसी देश अल्जीरिया में पहुंचे हुए हैं। तो ये जो डील साइन की गई है, इस डील का एक तरह से जो उद्देश्य है वो अरब देशों के साथ इजराइल के संबंध को मजबूत करके पश्चिम एशिया में शांति स्थापना के लिए आगे कदम बढ़ाना। लेकिन इसके बदले में जो मोरक्को को छूट दी गई है वो पश्चिम एशिया में शांति तो जरूर बनाएगी, लेकिन पश्चिमी सहारा का जो इलाका अफ्रीका महाद्वीप का है वहां पर एक तरह से बड़ी समस्या या कह सकते हैं बड़े सशस्त्र संघर्ष को शुरू कर सकती है। पोलासारियो फ्रंट के द्वारा एक धमकी दी गई है कि अगर मोरक्को का पश्चिमी सहारा पर जो नियंत्रण है उसको किसी भी तरह की वैधता दी जाती है तो इक्यानवे का जो युद्ध विराम है उसको तोड़कर सशस्त्र जो संघर्ष है उसको दोबारा प्रारंभ करेगा। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि रूस ने भी यहाँ समर्थन दे दिया है पोलासारियो फ्रंट की जो बात है, यानी इक्यानवे का जो युद्ध विराम है उसमें रूस कहीं ना कहीं मोरक्को का विरोध कर रहा है और उसका यह कहना है कि जो भी डील है वो रहनी चाहिए और यहाँ पर एक तरह का जनमत संग्रह होना चाहिए। तो रूस का समर्थन एक तरह से पोलासारियो फ्रंट की जो बात है उसको मिल रहा है। यहाँ पर जो पड़ोसी देश अल्जीरिया है वो भी एक तरह से पोलासारियो फ्रंट के साथ खड़ा हुआ है। तो भविष्य में किस तरह से मोरक्को यहाँ पर अपने नियंत्रण को आगे बढ़ाने का काम करता है और कहीं पोलासारियो फ्रंट के द्वारा सशस्त्र संघर्ष आगे बढ़ाया गया तो ये जो पूरा क्षेत्र पश्चिमी भाग है सहारा का, ये एक बड़े संघर्ष के एक तरह से नियंत्रण में आ सकता है। अगर ये डील एक तरह से होती है और मोरक्को का नियंत्रण यहाँ माना जाता है तो पोलासारियो फ्रंट के द्वारा सशस्त्र संघर्ष जरूर शुरू किया जाएगा। और ऐसी स्थिति में सिर्फ पोलासारियो फ्रंट ही नहीं, इसमें अगर हम देखें तो मॉरिटानिया भी शामिल हो सकता है, अल्जीरिया की तरफ से भी समर्थन दिया जाएगा क्योंकि 91 से युद्ध विराम चल रहा है, और लीबिया से भी कुछ लड़ाके यहाँ पर आ सकते हैं। नाइजीरिया में जो बोको हराम है वो भी इसमें अपना एक तरह प्रभाव डालने का प्रयास कर सकता है, क्योंकि अमेरिका यहाँ पर एक तरह से पश्चिमी सहारा में मोरक्को के साथ आ गया है। तो ये स्थिति कहीं ना कहीं अमेरिका और उनके जो विरोधी हैं उनके एक संघर्ष के एक नए क्षेत्र के रूप में इसको उभार सकता है। भविष्य में इस डील के द्वारा किस तरह से मोरक्को अपनी वहां पर जो नियंत्रण है उसको वैधता प्रदान करने के लिए कोई कार्रवाई करता है, या किसी तरह की अगर पोलिसारियो फ्रंट के द्वारा सशस्त्र संघर्ष शुरू किया जाता है, उसके बाद की स्थितियां क्या बनती हैं, उसके अनुसार ये जो क्षेत्र है यहाँ पर शांति स्थापित होगी या एक संघर्ष शुरू हो जाएगा, इसका निर्णय भविष्य में छिपा हुआ है। इसी हमारी चर्चा के आधार पर एक मेंस का क्वेश्चन लिखेगा, इजराइल मोरक्को समझौते का प्रभाव अरब इजराइल संबंधों को आगे बढ़ाएगा, परंतु पश्चिमी अफ्रीका में शांति स्थापना में बाधा डालेगा। ध्यान रखिए, हमने डिस्कस अभी जो किया है उसके पार्ट पर आप देखें तो ये बिल्कुल एक सही बात है कि ये जो डील है ये कहीं ना कहीं पश्चिमी अफ्रीका का जो क्षेत्र है वहां पर जो शांति स्थापना उसमें एक बाधा डालेगा, क्योंकि 91 से जो युद्ध विराम हो गया वो एक तरह से टूट गया है, क्योंकि 91 का जो युद्ध विराम है वो कहता है जन्म संग्रह की बात, और उसके विपरीत एक तरह से मोरक्को का जो नियंत्रण है उसको अमेरिका स्वीकार कर रहा है। तो ये स्थिति कहीं ना कहीं इक्यानवे का जो युद्ध विराम है उसको एक तरह से उसका विरोध कर देती है। तो युद्ध विराम अपने आप ही एक तरह से टूट जाता है, तो पोलिसारियो फ्रंट कहीं ना कहीं सशस्त्र संघर्ष में बाहर आ सकता है और ये पश्चिमी सहारा को एक तरह से संघर्ष में वापस लाएगा। जबकि अरब इजराइल के जो समझौते हो रहे हैं जिसमें यूएई, उसके साथ साथ बहरीन यानी जो अब्राहम अकॉर्ड किया गया और सूडान के साथ समझौता हुआ, तो पश्चिमी एशिया में एक शांति जरूर स्थापित हो सकती है, लेकिन ये जो इलाका आपका पश्चिमी सहारा का, यहाँ पर स्थितियां बहुत खतरनाक हो सकती हैं। तो इसी आधार पर जो भी एक ऐतिहासिक पार्ट है इस समस्या का उसे बताते हुए और जो भी पश्चिमी एशिया में समझौते हुए इसराइल के साथ उनको एक आधार बनाते हुए अपने आंसर को आप लिखने का प्रयास कीजिएगा। हम अपनी नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं और ये साइंस टेक के पार्ट से पेज नंबर 11 पर जीएस पेपर 3 में how epigenetics alters inherited genetics message. यहाँ पर एपिजेनेटिक्स यानी पश्च जनन के संबंध में बेसिकली तथ्य बताए गए हैं। वंशानुगत जो बीमारियां हैं उनमें किस तरह से परिवर्तन होते हैं जीन में, या किस तरह से बीमारियां एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जाती हैं, उसी समस्या को यहाँ पर एक तरह से बताया गया है और उसका लाभ कैसे और उठाया जा सकता है उसके संबंध में एक चर्चा की गई है। अगर हम अपने आंख के पार्ट पर देखें तो हमारे आंख में एक तरह से जो रेटिना है वो प्रमुख रूप से जो भी हम देखते हैं उसकी सूचना को हमारे ब्रेन या मस्तिष्क तक पहुंचाने में एक तरह से प्रमुख रूप से योगदान करता है। और इसके लिए ध्यान रखें कि यहाँ पर एक तरह से सेल होते हैं जो उसमें प्रमुख रूप से काम करते हैं, रेटिना में जिनको आरजीसी कहा जाता है, यानी रेटिनल गैंग्लियन सेल्स। इन आरजीसी को एक तरह से आप प्रकाशीय सिग्नल को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में बदलने वाला एक सिस्टम है वो कह सकते हैं। और ये रेटिना में जो रेटिना काम करता है सिग्नल को, यानी प्रकाशीय सिग्नल को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल के रूप में मस्तिष्क तक पहुंचाना, तो उसके लिए आरजीसी एक तरह से रिस्पॉन्सिबल होता है। आंखों में जो एक तरह से काम आरजीसी के द्वारा रेटिना में किया जाता है, उसी तरह से अगर हम अन्य एक तरह से जो शरीर के अंग हैं उनकी अगर हम बात करें तो प्रमुख रूप से जब हम प्रोटीन की बात करते हैं तो ये एक तरह से कोशिकीय जो कार्य होते हैं उनको नियंत्रित करते हैं, यानी जो भी एक तरह से हमारी कोशिका ऊतक में जो काम होते हैं उनका नियंत्रण प्रोटीन के माध्यम से किया जाता है। और जब हम प्रोटीन की बात करते हैं तो ये संबंधित जीन द्वारा इनकी एक एनकोडिंग होती है, यानी किसी तरह के जीन से कोडेड रहते हैं प्रोटीन। और जीन की बात करें तो कहीं ना कहीं ये डीएनए का भाग है। तो इस रूप में प्रोटीन अगर हम देखें तो वो कोशिकीय कार्यों के महत्वपूर्ण नियंत्रक हैं, जिनका जीन के साथ में भी सीधा सीधा संबंध है। अब अगर किसी भी तरह का डीएनए में परिवर्तन होता है, अभी हमने देखा कि जो भी हमारा एक तरह से जो प्रोटीन का पार्ट है वो जीन से एक तरह से उसके क्या एक कोडिंग की गई है और वो डीएनए का भाग है। तो अगर आप कहते हैं कि डीएनए में कोई परिवर्तन होता है, इसका मतलब है कि प्रोटीन में भी क्या होगा, परिवर्तन होगा। तो डीएनए का किसी भी तरह का परिवर्तन प्रोटीन में परिवर्तन लाता है। अब अगर प्रोटीन में परिवर्तन होगा तो जो कोशिका के कार्य होते हैं, जो सेल का काम होता है, उसमें एक तरह से कह सकते हैं कुछ समस्याएं आ सकती हैं, असंगत हो सकता है, जो उनका असली काम है उससे अलग वो काम करें या जो काम कर रहे हैं उसको वो रोक दें। तो असंगत एक तरह से व्यवहार कोशिका के द्वारा किया जाता है और यही एक तरह से आधार होता है जो वंशानुगत बीमारी है उनका एक तरह से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो वो ट्रांसफर होती है, क्योंकि डीएनए में परिवर्तन, प्रोटीन में परिवर्तन और प्रोटीन कोशिकीय कार्यों का एक तरह से नियंत्रण कर रहा होता है। क्योंकि डीएनए का परिवर्तन है तो वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन जाता है और बीमारी को भी एक तरह से आगे पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ाता जाता है। कोई भी जीन एक तरह से एक्टिव होगा या इनएक्टिव होगा, यानी वो कार्य करेगा या नहीं करेगा, वो एक तरह से डीएनए की जो बात हमने करी है, प्रोटीन का जो सीक्वेंस है उसके परिवर्तन है उसके आधार पर तो होता ही है। उसके अतिरिक्त अगर हम देखें, यानी किसी भी जीन के काम करने या नहीं करने के लिए डीएनए और प्रोटीन का जो क्रम का परिवर्तन है उसके अलावा भी कुछ कारण होते हैं, और यही एक तरह से अध्ययन करने के पार्ट पर आता है एपिजेनेटिक्स, जिसको पश्च जनन भी कहा जाता है। तो एपिजेनेटिक्स का सिंपल सा मतलब होता है कि जैव रासायनिक क्रिया जो किसी जीन को किसी विशेष कोशिका में सक्रिय या निष्क्रिय करती है, यानी ऐसी कोई भी बायोकेमिकल रिएक्शन, जैव रासायनिक क्रिया जो किसी भी जीन को एक सेल में एक्टिव करती हैं या इनएक्टिव करती हैं। जैसे अगर हम इंसुलिन प्रोटीन की बात करें तो ये सभी सेल में उपस्थित होता है, लेकिन ज्यादातर सेल में ये निष्क्रिय रहता है। पैंक्रियाज में जो बीटा सेल्स हैं वहां पर एक तरह से इंसुलिन का निर्माण हो रहा है, जबकि एक तरह से इंसुलिन जो प्रोटीन है वो लगभग सभी सेल में उपस्थित है, तो अन्य सेल में उसको क्या रखा गया है, निष्क्रिय रखा गया है, जबकि यहाँ पर वो एक्टिव रूप में काम कर रहा है। तो ये जो प्रक्रिया है कि जैव रासायनिक क्रिया से जीन को किसी कोशिका में एक्टिव किया जाता है, किसी कोशिका में इनएक्टिव रखा जाता है। जैसे पैंक्रियास का जो बीटा सेल है वहां पर इंसुलिन प्रोटीन जो है एक्टिव है, जबकि अन्य कोशिकाओं में जो इंसुलिन है प्रोटीन वो इनएक्टिव है। तो ये प्रक्रिया एक तरह से एपिजेनेटिक्स कहलाती है। तो आप इसे जैसे स्विच में ऑन और ऑफ की प्रक्रिया होती है उसी के साथ समझ सकते हैं। ऑन या ऑफ रखना है, ये एक तरह से डिसाइड करने के लिए बायोकेमिकल एक तरह से रिएक्शन होती है। इसी को हम एपिजेनेटिक्स या पश्च जनन का भाग कहते हैं। जब ये ऑन है यानी वहां पर वो जीन एक्सप्रेस होगा, जहां पर ऑफ है वहां पर उस जीन का प्रभाव नहीं होगा। एक तरह से ये जो जैव रासायनिक क्रिया है जिसके कारण से जीन कहीं पर एक्टिव होता है कहीं पर इनएक्टिव होता है, इस प्रक्रिया को एक तरह से कुछ परिवर्तन किए जा सकते हैं। तो इसी आधार पर आप देखें कि जो डीएनए का परिवर्तन होता है वो तो स्थायी होता है, लेकिन एपिजेनेटिक्स के जो परिवर्तन है यानी जैव रासायनिक क्रिया के माध्यम से जीन एक्टिव या इनएक्टिव हो रहा है, उसको कंट्रोल करने के लिए एक तरह से नियंत्रक प्रोटीन होता है जिसको हम एक तरह से रेगुलेटरी प्रोटीन कहते हैं। नियंत्रक प्रोटीन के अगर हम कुछ एग्जाम्पल देखें, जैसे डीएनए मेथिल ट्रांसफरेसिस डीएनएमटीएस या एचएटीएस हिस्टोन एसिटिल ट्रांसफरेसिस और एचडीसीएस यानी हिस्टोन डीएसिल्टेज ट्रांसफरेसिस। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं नियंत्रक प्रोटीन के, जो एक तरह से एक नियंत्रक के रूप में काम करते हुए कहां पर जीन एक्टिव होगा या नहीं एक्टिव होगा उसको एक तरह से कार्य करते हैं। तो विशेष जीन को ऑन और ऑफ करने की जो प्रक्रिया है वो नियंत्रक प्रोटीन के द्वारा की जाती है। और ध्यान रखें जैसे जैसे उम्र बढ़ती है या हम तनाव में रहते हैं या किसी बीमारी से ग्रसित होते हैं तो ये जो एपिजेनेटिक की जो प्रक्रिया है उसमें कुछ परिवर्तन आ जाता है। इसीलिए कुछ जीन अगर आप देखें तो एक उम्र बढ़ने के बाद उनकी एक्टिविटी कम हो जाती है, या एक विशेष उम्र में आप देखें जैसे मधुमेह या अन्य तरह की बीमारियां जनरली दिखाई पड़ने लगती हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं उम्र और जो तनाव या जो बीमारी की स्थिति होती है उनके साथ में जुड़ा हुआ है। तो ये जो प्रक्रिया एक तरह से नियंत्रक प्रोटीन की है उसमें परिवर्तन आ जाता है उम्र के साथ में, तनाव या बीमारी जैसी स्थिति में। कोशिका विभाजन की जो पूरी प्रक्रिया है इसको नियंत्रित करने का जो कार्य है वो ट्यूमर सप्रेसर जीन के द्वारा एक तरह से किया जाता है। और अगर इस तरह के कोशिका विभाजन को नियंत्रित करने की जो प्रक्रिया है अगर वो रुक जाएगा तो कहीं ना कहीं कोशिका विभाजन रुक जाएगा और ऐसी स्थिति में कैंसर या ट्यूमर जैसी स्थिति बन सकती है। तो कोशिका का जो विभाजन है उसमें ऑलरेडी इस तरह का जीन होता है जो ट्यूमर सप्रेसर जीन कहलाता है। तो अगर वो इनएक्टिव हो गया है तभी उस स्थिति में कैंसर या ट्यूमर की प्रक्रिया आगे बढ़ जाती है। तो अगर इस जीन के पार्ट पर किसी भी तरह के परिवर्तन की स्थिति को नियंत्रित किया जा सके या इसको, इस जीन को नियंत्रित करने वाला जो प्रोटीन है उसमें अगर किसी तरह का हम कंट्रोल कर सकें तो कैंसर या ट्यूमर की जो स्थिति है उसमें भी एक तरह से परिवर्तन लाया जा सकता है। इस पूरे आर्टिकल का अगर हम निचोड़ देखें तो कुछ ऐसे नियंत्रक प्रोटीन का पार्ट है जिनके द्वारा जो भी जीन की सक्रियता या निष्क्रियता होती है उसको एक तरह से ऑन या ऑफ किया जाता है, यानी स्टार्ट किया जाता है, चालू किया जाता है या बंद किया जाता है। तो इन नियंत्रक प्रोटीन के ऊपर आगे अगर कार्य किया जाए तो बहुत सारी बीमारियों को समय के साथ में एक तरह से उन पर नियंत्रण पाने में मदद मिल सकती है। प्रमुख रूप से इस पूरे आर्टिकल का एक तरह से अगर हम निष्कर्ष देखें तो ये है। अपनी नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं, emergency use of COVID nineteen vaccine. Covid nineteen की वैक्सीन का आपातकालीन जो प्रयोग करना है उसको लेकर चर्चा ज़्यादा इसलिए हो रही है क्योंकि कोविड नाइन्टीन की जो भी वैक्सीन के ट्रायल हो रहे हैं पहले और दूसरे चरण और उसके बाद जो सबसे बड़ा होता है तीसरा चरण, उसके परिणाम एक तरह से धीरे धीरे आ रहे हैं और अंतिम मंजूरी के लिए जगह जगह अपील की जा रही है। अमेरिका में बेसिकली टर्म यूज किया जाता है ई यू ए, यानी इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन, आपातकालीन प्रयोग की एक तरह से अनुमति देना। अमेरिका में दवा और वैक्सीन के जो रेगुलेटर हैं यूएस एफडीए की अगर हम बात करें, फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, उनके द्वारा एक तरह से कुछ वैक्सीन्स को जो इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन है वो दिया जा रहा है। तो इसी प्रक्रिया में भारत में भी एक तरह से माना जा रहा है कि जल्द उनको मंजूरी दी जाए। अगर हम वैक्सीन की बात करें तो वैक्सीन के लिए जो स्वस्थ लोग हैं उन पर सामान्यतः परीक्षण एक रूप में किया जाता है, और जब हम दवाओं की बात करते हैं, अलग-अलग जो ड्रग्स हैं उनके लिए बीमार व्यक्ति उन पर एक तरह से टेस्टिंग की जाती है। तो वैक्सीन के लिए कहने के स्वस्थ व्यक्ति पर इसका प्रभाव क्या होता है उसको जरूर एक तरह से देखा जाता है, ऐसा ना हो कि इसका नकारात्मक प्रभाव लोगों पर पड़ रहा हो। तो ये ट्रायल एक तरह से इसीलिए काफी महत्वपूर्ण हो जाते हैं वैक्सीन के अंतिम रूप में बाजार में आने और लोगों को उसको प्रयोग करने के लिए। आपातकालीन मंजूरी की अगर हम बात करें तो सामान्यतः देखा जाता है कि कोई अगर विलक्षण या कोई रेयर बीमारी है, यानी ऐसी बीमारी है जो सामान्यतः कम लोगों में पाई जाती है, तो अगर कम लोगों में है तो ट्रायल के लिए बहुत ज़्यादा लोग अवेलेबल नहीं होंगे, तो ऐसी स्थिति में आपातकालीन मंजूरी दी जा सकती है प्रयोग की। अगर किसी देश में सफल प्रयोग हो चुका है उसके आधार पर भी आपातकालीन मंजूरी मिल सकती है। तो ये दो प्रमुख एक तरह से आधार होते हैं आपातकालीन अगर मंजूरी दी जाती है। तो अमेरिका में एक तरह से ये टर्म तो है, भारत में इस तरह की व्यवस्था नहीं है। हमारे यहाँ जो भी क्लिनिकल ट्रायल है उनको लेकर 2019 में एक नया नियम आया जिसको new drugs and clinical trial rule कहा जाता है। तो यहाँ पर एक व्यवस्था रखी गई है एक्सेलरेटेड अप्रूवल प्रोसेस एपीपी, यानी एक तरह से जो अप्रूवल प्रोसेस है उसको एक्सेलरेटेड तेजी से करने की एक प्रक्रिया एपीपी बनाई गई है। ये जो एक्सेलरेटेड अप्रूवल प्रोसेस है ये तब किया जाएगा जब कोई गंभीर बीमारी हो और उसके अलावा तुरंत आवश्यकता हो दवा या वैक्सीन की, या उसका कोई विकल्प नहीं हो। और यहाँ पर स्थानीय यानी भारत के अंदर जो ट्रायल है उस पर बहुत ज़्यादा दबाव नहीं दिया जाता है। हाँ, शर्त यह है कि बाहर के किसी देश में जो ट्रायल है वो सफल होना चाहिए। उसके आधार पर एक एक्सेलरेटेड अप्रूवल प्रोसेस है जिसमें किसी भी दवा वैक्सीन को मंजूरी दी जा सकती है। तो इसी प्रक्रिया के अंतर्गत भारत में भी जो वैक्सीन के ट्रायल हो रहे हैं बाहर के देशों में और हमारे यहाँ भी एक तरह से चल रहे हैं, लेकिन बाहर के देश में अगर कोई ट्रायल मंजूर होता है और अप्रूव किया जाता है आपातकालीन उपयोग के लिए, तो उसी के आधार पर भारत में भी उसकी मंजूरी मिल सकती है। तो नई दवा का जो प्रभाव है वो ट्रायल फर्स्ट और सेकंड में एक तरह से प्रमुख रूप से देखा जाता है। तो तीसरा जो एक तरह से हिस्सा होता है ट्रायल का, उसमें दवा का प्रमुख रूप से जो प्रभाव वो नहीं देखा जाता है, वो पहले और दूसरे में देखा जाता है। इसीलिए आप ध्यान रखें कोविड नाइन्टीन में बहुत सारी दवाओं के प्रभाव सकारात्मक माने गए, जैसे हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन की बात करें या रेमडेसिविर की बात करें या फेविपिराविर की बात करें, तो इन दवाओं के उपयोग कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को अलाउ कर दिए गए, कारण ट्रायल फर्स्ट और सेकंड में जिनका प्रभाव वो सकारात्मक पाया गया। तो तीसरे स्टेज के ट्रायल की आवश्यकता है सच नहीं थी। लेकिन जब हम वैक्सीन के प्रयोग की बात करते हैं तो एक तरह से सुरक्षित और दीर्घकालीन उपयोग के लिए कहीं ना कहीं जो तीसरे स्टेज का बड़ा ट्रायल होता है उसकी भी आवश्यकता क्लिनिकल ट्रायल में मानी जाती है। इसीलिए वैक्सीन की जो प्रक्रिया है वो थोड़ी लंबी हो जाती है। यहाँ पर भारत में जो भी मंजूरी देता है वो drug controller general of India के द्वारा मंजूरी दी जाती है। तो उन्होंने कुछ अतिरिक्त डाटा की मांग की है और जिसके आधार पर जो वैक्सीन है वो सुरक्षित है या नहीं है उसको वो एक तरह से कंफर्म करना चाहते हैं। Drug controller general of India इन्हीं के द्वारा एक तरह से कमेटी बनाई जाती है जिसको कहा जाता है सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी, और ये एक तरह से टेक्निकल यानी जो तकनीकी बिंदु होते हैं किसी वैक्सीन के अप्रूवल के लिए उसकी जांच करते हैं और उसके बाद एक तरह से अंतिम मंजूरी यहाँ पर मिलती है। तो अगर हम देखें तो भारत बायोटेक की बात करें या हम सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की बात करें, उनके द्वारा आपातकालीन एक तरह से मंजूरी के लिए अपील की गई है। तो जल्द मिलने की संभावना जरूर है, लेकिन यहाँ पर drug control general of India की तरफ से प्रमुख रूप से यह देखा जा रहा है कि अगर किसी देश में अंतिम मंजूरी मिलती है तो भारत में भी उस वैक्सीन के लिए तुरंत मंजूरी मिल सकती है। जैसे अगर हम यहाँ पर एग्जाम्पल देखें, यूके में vaccine C H A D O X one इसकी एक तरह से अगर अप्रूवल मिलती है तो भारत में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को भी इसकी भारत में प्रयोग करने की अनुमति मिल जाएगी। तो किसी भी अगर देश में उसका प्रयोग सफल होता है, लोगों पर नकारात्मक प्रभाव नहीं है, सुरक्षित है, तो एक देश का जो डाटा है उसको एक तरह से अंतिम रूप में अगर भारत में सबमिट किया जाए उसके आधार पर मंजूरी मिल सकती है। लेकिन हमें यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा कि इस तरह का डाटा किसी देश में अभी पूर्ण रूप से अप्रूवल की स्थिति में नहीं दिख रहा है। तो डाटा जरूर एक तरह से आ रहा है, लेकिन अगर हम अमेरिका में देखें तो जो अंतिम ट्रायल है उससे बाद दो महीने का गैप लिया जा रहा है, तो ये दो महीने की समय सीमा अभी बची हुई है। तो जल्दबाजी में अगर इस तरह का कोई अप्रूवल दिया जाएगा तो लाभ से ज्यादा हानि की स्थिति हो सकती है। तो हानि ना हो किसी भी बीमार व्यक्ति को या स्वस्थ व्यक्ति को, ये एक तरह से भारत में एक प्राथमिकता मानी जा रही है। और इसी कारण से जो आपातकालीन ट्रायल के लिए जो मंजूरी है उसकी प्रक्रिया को अभी थोड़ा सा लंबा किया गया है, क्योंकि जो भी स्वस्थ या बीमार व्यक्ति हैं उनकी स्वास्थ्य की स्थिति को मजबूत करने के लिए वैक्सीन आ रही है, न कि उनको कमजोर करने के लिए। तो इसीलिए प्रक्रिया को थोड़ा सा अभी लंबा खींचा जा रहा है। अपनी नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं, द फेसबुक फ्यूड। इस न्यूज के पार्ट पर हम देखें तो फेसबुक पर बहुत तरह के विवाद रहे हैं कि उनके द्वारा एकाधिकार या मोनोपोली बढ़ाने का एक तरह से काम किया जाता है। और वर्तमान में ये जो केस अमेरिका में चल रहा है ये काफ़ी बड़ी स्थिति में एक तरह से जा रहा है। कारण ये है कि यहाँ पर अमेरिका में लगभग अगर हम देखें तो 46 राज्य उनके द्वारा इसको एक तरह से किया जा रहा है। तो 46 अमेरिका के राज्य फेसबुक के खिलाफ ये केस आगे बढ़ा रहे हैं। और उसी के साथ साथ अमेरिका के नियंत्रण की जो टेरिटरी गुआम है और जो डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया जहाँ पर अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी है, उनके द्वारा एक तरह से इसमें अपने आप को आगे बढ़ाया जा रहा है। तो ये जो केस है ये प्रमुख रूप से दो एक तरह से विवादों पर जुड़ा हुआ है। पहला हिस्सा अगर हम देखें कि अधिग्रहण करने की जो प्रक्रिया है, यानी फेसबुक के द्वारा कोई भी कंपनी जब एक्वायर की जाती है तो जो पूरा प्रोसेस रहता है। जैसे अगर हम देखें तो इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप, इन दोनों को एक तरह से एक्वायर किया गया फेसबुक के द्वारा। लेकिन यहाँ पर आरोप लगाया जा रहा है कि जो व्हाट्सएप है उसको एक्वायर करने के इतने लंबे समय के बाद भी अभी तक उसको मोनेटाइज नहीं किया गया है, यानी व्हाट्सएप का उपयोग करना किसी भी तरह से उसको अभी किसी शुल्क के साथ नहीं जोड़ा गया, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट रखा गया है। तो ये माना जा रहा है कि जब प्रारंभ में व्हाट्सएप शुरू हुआ था, यानी फेसबुक के पास नहीं था, तो वो एक तरह से एक शुल्क के साथ में उसको लाने की बात थी। तो व्हाट्सएप जब खरीद लिया गया फेसबुक के द्वारा, उसके बाद उन्होंने उसको मोनेटाइज नहीं किया, क्योंकि उन्होंने व्हाट्सएप जैसा जो कंपटीशन है वो खत्म कर दिया, क्योंकि कंपनी को उन्होंने एक्वायर कर लिया। फेसबुक के द्वारा अधिग्रहण करने की नीति यह है कि उनका जो भी कंपटीशन या प्रतिद्वंदी है उनके व्यापार को समाप्त करना या उनको अपने में मिला लेना। तो पहली प्रक्रिया तो ये रहती है। दूसरा है कि वो अपने प्रतिद्वंदी की प्रतियोगिता को ही समाप्त करने का प्रयास करते हैं। ध्यान रखें, दुनिया में हर तरह के, जैसे भारत में अगर हम देखें तो मोनोपोली के विरोध में एक तरह से संस्थाएं काम करती हैं जो मोनोपोली को रोकती हैं, एकाधिकार नहीं स्थापित हो सकता है। उसी तरह से अमेरिका में देखें तो एंटी ट्रस्ट इस तरह के एक फंक्शन होते हैं जो चलाए जाते हैं जिससे किसी संस्था की मोनोपोली नहीं बने। तो स्वस्थ प्रतिद्वंद्विता अलग-अलग व्यापारिक समूहों में रहनी चाहिए, कोई एक के द्वारा आगे बढ़कर छोटे के व्यापार को समाप्त करने का प्रयास न किया जाए। फेसबुक पर इसी तरह के आरोप हैं। अगर हम फेसबुक को देखें तो जैसे प्रतियोगिता समाप्त करने की स्थिति यह है कि अगर फेसबुक को लगता है कि किसी कंपनी के साथ उनकी प्रतिद्वंदिता है तो वो उस कंपनी को फेसबुक का जो नेटवर्क है उसको किसी तरह से उपयोग नहीं करने देते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल अगर हम देखें तो हम वाइन ऐप की बात करते हैं। इस ऐप के द्वारा शॉर्ट वीडियो के माध्यम से एक दूसरे के साथ वीडियो शेयर किए जाते हैं और उन वीडियो के द्वारा आप अपने दोस्तों को फेसबुक पर एक तरह से पहचान सकते हैं या उनका पता लगा सकते हैं। तो जैसे ये वाइन ऐप लॉन्च किया गया, फेसबुक ने ये जो शॉर्ट वीडियो इसके माध्यम से दोस्तों के पता लगाने की जो एक ऑप्शन था उसको ही खत्म कर दिया। तो वाइन ऐप का एक तरह से जो उपयोग फेसबुक पर हो सकता था वो लगभग समाप्त हो गया। फेसबुक के द्वारा अपने प्रतिद्वंदियों को काम करने की स्थिति ऐसी रख दी जाती है कि जिससे उनका काम करना लगभग असंभव हो। तो ये दो प्रमुख एक तरह से आरोप फेसबुक पर लगाए गए हैं। तो ये जो प्रक्रिया एक तरह से अमेरिका में शुरू की गई है उसमें बेसिकली अमेरिका के कुछ कानून हैं उनके आधार पर एक तरह से फेसबुक के खिलाफ कार्रवाई करने की बात है। और प्रमुख रूप से यही एक आधार रखा गया है कि जब भी किसी भी तरह का मर्जर या किसी भी कंपनी का विलय किया जा रहा है तो उस प्रक्रिया को एक तरह से एंटी कंपटीशन यानी प्रतियोगिता के खिलाफ न रखा जाए। तो अमेरिका में फेसबुक अगर काम करे तो वो इस तरह से काम करे कि अपने प्रतिद्वंदियों को समाप्त करने की प्रक्रिया में न जाए और जो स्वस्थ प्रतिद्वंदिता है उसको बनाए रखें। जब भी किसी कंपनी का उनके द्वारा एक्वाजिशन किया जाता है, अधिग्रहण किया जाता है, तो उस प्रक्रिया को अमेरिका के फेडरल ट्रेड कमीशन और एंटी ट्रस्ट जो डिवीजन है जस्टिस डिपार्टमेंट का, वहां पर उसको पहले ही बता दें। तो इस तरह की प्रक्रियाओं के माध्यम से जो फेसबुक है उसके जो काम की प्रक्रिया है उसको नियंत्रित करने का प्रयास है। लेकिन अगर हम फेसबुक को देखें तो उनके द्वारा भी इसके खिलाफ एक तरह से जो अपने तथ्य दिए गए हैं वो कुछ सटीक प्रतीत होते हैं। जैसे फेसबुक का ये कहना है कि जब उन्होंने व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम को खरीदा तो उसके पहले उन्होंने इंफॉर्मेशन दिया था, यानी मर्जर करने के पहले उन्होंने ऑलरेडी सूचना प्रदान की थी। इसी के साथ साथ उनका ये कहना कि अपने बिजनेस से मिलते जुलते और जो दूसरे बिजनेस हैं उनको अपना प्लेटफॉर्म का उपयोग नहीं करने देना, ये दुनिया में लगभग सभी कंपनियां करती हैं। जैसे ऊबर की अगर हम बात करें या अगर हम बात करें न्यूयॉर्क टाइम्स की या पिंटरेस्ट की बात करें तो इनके द्वारा अपने जैसा काम करने वाली अन्य संस्थाएं जो हैं उनको अपना जो नेटवर्क है उसका प्रयोग करने की अनुमति नहीं होती है। तो अगर फेसबुक ऐसा कर रहा है तो कुछ गलत नहीं है। तो अपने प्रतिद्वंदी को अपना ही नेटवर्क उपयोग करने की अनुमति कैसे दी जा सकती है? तो फेसबुक के द्वारा इस तरह से अपने खिलाफ जो भी आरोप है उनका एक तरह से विरोध किया जा रहा है। तो ये जल्द एक तरह से प्रक्रिया के माध्यम से पता चलेगा कि किस तरह से फेसबुक इन जो उसके ऊपर आरोप लगे हैं उनका वो सामना करता है। यहाँ पर अगर मैं इस आर्टिकल के पार्ट पर देखें, जो बड़ी समस्या निकल के आ रही है वो सोशल नेटवर्किंग जो साइट्स है उनके लिए है, और उनमें एकाधिकार की जो स्थिति जब बढ़ती है तो इससे दो तरीके से बड़ा प्रभाव पड़ता है। पहला प्रभाव हमने देखा जो व्यापारिक था, यानी व्यापारिक जो स्थितियां हैं वो छोटे जो प्रतिद्वंदी कंपनियां हैं उनके लिए कमजोर हो जाती हैं, तो वो कहने के व्यापार नहीं कर सकते हैं। तो वैश्विक स्थिति में अगर कुछ बड़ी कंपनियां पूरे सोशल नेटवर्किंग को कंट्रोल करेंगी तो ये व्यापारिक स्थितियों को अन्य कंपनियों के लिए कमजोर करते हैं। तो पहली एक तरह समस्या ये आ जाती है। जैसे अगर हम व्हाट्सएप इंस्टाग्राम की बात करें तो कहीं ना कहीं फेसबुक के द्वारा बहुत एग्रेसिव, बहुत ज्यादा मूल्य देकर उनको खरीदने का प्रयास किया गया और आसानी से उन्होंने अपने आप को फेसबुक में उनका विलय किया गया। तो इस तरह की प्रक्रिया कहीं ना कहीं जो स्वतंत्र व्यापार है उसको रोकती है और एकाधिकार व्यापार में बढ़ाती है। एक दूसरा हिस्सा देखें जो काफी विवादित है कि राजनीतिक रूप से भी अगर सोशल नेटवर्किंग कुछ विशेष कंपनियों के हाथ में पूरे विश्व की आ जाएगी तो वो राजनीतिक रूप से एक तरह से अपना प्रभाव डालना शुरू करेंगी। और इसका परिणाम अगर आप देखें तो फेसबुक और व्हाट्सएप पर दिख भी रहा है। फेसबुक पर आरोप लगे हैं, वो चाहे भारत के चुनाव की बात करें या अन्य देशों, अमेरिका के चुनाव में या अन्य देशों के चुनाव में, कि फेसबुक के द्वारा किसी विशेष दल या किसी विशेष समूह के लिए जो राजनीतिक विचार है उनको प्राथमिकता दी जाती है फेसबुक के जो भी पोस्ट हैं। तो इसके लिए कहीं ना कहीं कुछ कंपनियां संचालित होती हैं। इसके लिए फेसबुक के द्वारा कुछ ऐसे भी आरोप हैं कि वो कुछ कंपनियों के साथ समझौता करके कुछ विशेष राजनीतिक जो दलों की मान्यताएं हैं उनको आगे बढ़ाते हैं और विशेष दल की मान्यताओं को एक तरह से फेसबुक पर कम दिखाते हैं। तो ये राजनीतिक रूप से प्रभाव डालने की एक प्रक्रिया हो सकती है। आज के समय में सोशल नेटवर्किंग का जितना बड़ा प्रभाव है, जितने बड़ी संख्या में युवा या अन्य लोग इसका उपयोग करते हैं, तो इसका प्रभाव राजनीतिक मत के बदलने और राजनीतिक रूप से बड़े रूप में किया जा सकता है। और ये कहीं ना कहीं फेसबुक के द्वारा एक तरह से किए जाने के अभी प्रमाण सत्य नहीं हुए, लेकिन इस तरह का माना जाता है कि फेसबुक ने प्रयास किया। इसी तरह से अगर आप व्हाट्सएप में देखें तो व्हाट्सएप पर एक तरह से आरोप है कि उन्होंने कुछ लोगों की जासूसी, जैसे उनके द्वारा किन लोगों से मिला जाता है या उनके राजनीतिक विचार किस तरह से हैं, किन देशों के उनके द्वारा एक तरह से समर्थन लिया जाता है या आर्थिक सहायता ली जाती है। तो जो कुछ सामाजिक इस तरह के कार्यकर्ता हैं उनके बारे में जो आंकड़े हैं वो व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त किए गए हैं। और इसराइल की एक संस्था के द्वारा इस तरह से जो व्हाट्सएप है वहां पर कुछ लोगों की जासूसी की गई है और भारत में भी इस तरह के प्रमाण मिले हैं। तो अगर इस तरह की स्थिति आती है तो जो निजता का एक तरह से अधिकार है उसका भी कहीं ना कहीं हनन होता है। तो राजनीतिक रूप से व्यवस्था, लोगों के जो निजता है उस पर अतिक्रमण, ये आने वाले समय में सोशल नेटवर्किंग की जो बड़े ग्रुप हैं उनके साथ समस्याएं जुड़ेंगी। क्योंकि अगर सोशल नेटवर्किंग में बड़ी कंपनियां और अलग-अलग रूप में रहती हैं तो एक तरह से कहीं ना कहीं प्रतिद्वंदिता स्वस्थ रूप में रहती है। लेकिन अगर अधिकतम सोशल नेटवर्किंग किसी एक संस्था के अधीन आ जाती है तो उसके द्वारा कहीं ना कहीं एकाधिकार के रूप में काम करके राजनीतिक रूप में और लोगों के जो अधिकार हैं उनका हनन करने का प्रयास किया जा सकता है, जैसा फेसबुक के साथ में कुछ केस दिख रहा है। तो इसमें भविष्य में सुधार करने की आवश्यकता है। अन्य इससे केवल अमेरिका ही नहीं, अन्य देशों में भी सोशल नेटवर्किंग की जो बड़ी कंपनियां हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। इसी हमारे डिस्कशन के आधार पर मेंस का क्वेश्चन आप लिखने का प्रयास कीजिएगा। सोशल नेटवर्किंग में किसी एक कंपनी का एकाधिकार व्यापारिक स्वास्थ्य को नुकसान करने के साथ ही राजनीतिक रूप से स्थायित्व को भी विश्व में कमजोर करेगा।
तो राजनीतिक रूप से आप जैसे व्हाट्सएप का जो केस है लोगों की जासूसी करने का, या फेसबुक पर राजनीतिक मतों को किसी एक में प्राथमिकता देना, उसको आप एग्जाम्पल दे सकते हैं। जहां तक व्यापारिक एकाधिकार की बात करें तो हमने बात करी कि कंपनी जो उनकी प्रतिद्वंदी है उनको ज्यादा मूल्य देकर खरीदना या दूसरी कंपनी को अपना नेटवर्क नहीं यूज करने देना, तो ये व्यापारिक एकाधिकार बनाने की स्थिति है। तो इस तरह से जो हमने डिस्कस किया है उन पॉइंट्स को लिखकर इस क्वेश्चन को आप लिखने का प्रयास कीजिएगा। हम अपनी प्रीलिम्स की न्यूज पर आते हैं और यहाँ पर अब देखें तो प्रधानमंत्री के द्वारा एक बयान दिया गया है कि भारत जो भी एक तरह से लक्ष्य रख रहा है एक तरह से सतत विकास के लिए, और सौर ऊर्जा या पवन ऊर्जा या अन्य तरह से जो संवहनी ऊर्जा को बढ़ाने की बात है उनमें अपने लक्ष्यों से काफी आगे बढ़ेगा। भारत की तरफ से अगर हम देखें तो पेरिस समझौते में यह कहा गया था कि भारत तो स्वयं में अपनी जीडीपी का एक तरह से 33 से 35% जो भी उसके द्वारा उत्सर्जन किया जाता है उसमें कमी लाएगा, जो 2005 का स्तर है। तो हमें 33 से 35% करना है और प्रधानमंत्री के द्वारा यह कहा जा रहा है कि ये 21% की स्थिति में अभी पहुंच चुका है, यानी हम 33 से 35 तो प्राप्त करेंगे ही, उससे आगे भी निकल सकते हैं, ऐसा प्रधानमंत्री का मानना है। इसी के साथ साथ अगर हम सौर ऊर्जा की बात करें तो 36 गीगावाट की क्षमता हमने अभी 2020 में एक तरह से विकसित कर ली है। और अगर हम 2022 की बात करें तो 2022 के लिए जो हमारा लक्ष्य है वो रखा गया है 175 गीगावाट, और उम्मीद है कि भारत इस लक्ष्य को प्राप्त कर लेगा। और 2030 के लिए जो हमारा लक्ष्य है वो 450 गीगावाट तक पहुंच गया है और उम्मीद यह है कि भारत इन लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफल रहेगा। और 2030 तक के लिए जो हमने एक तरह से 33 से 35% कमी करने की बात करी है, उन लक्ष्यों को भी आसानी से भारत प्राप्त कर सकेगा। तो इसी कंसर्न में हमारा प्री का क्वेश्चन आप देखिए, पेरिस जलवायु समझौते के अंतर्गत उत्सर्जन की तीव्रता को कम करने के लिए भारत का स्वयं का लक्ष्य जीडीपी का 33 से 35% 2005 के स्तर से है। सही स्टेटमेंट है। वर्तमान में भारत की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता विश्व में चौथे स्थान पर है। तो पहले पर चाइना है, दूसरे पर आपका यूएसए, थर्ड पर ब्राजील और चौथे पार्ट पर आपका इंडिया। तो ये चौथे में इस समय हमारी जो नवीकरणीय यानी जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसकी क्षमता में विश्व में हम चौथे स्थान पर हैं। दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर आपका डी। नेक्स्ट उसको देखें तो यहाँ पर मेघालय के कुछ समूह उन्होंने प्रधानमंत्री को एक तरह से एक पत्र लिखकर यह बात कही है कि जो इनर लाइन परमिट का पार्ट है उसको एक तरह से जो है वो मेघालय के पार्ट पर भी एक तरह से लागू किया जाए। तो ब्रिटिश समय की जो परंपरा है इनर लाइन परमिट, इसका बेसिकली उपयोग यह था कि जो जनजाति क्षेत्र में उसमें बाहरी जो लोग हैं वो एक तरह से प्रवेश करके उनके साथ में चाहे वहां पर जमीन खरीदना या व्यापारिक गतिविधियां हैं वो ज्यादा ना कर पाए और जनजातीय जो उनकी अपनी संस्कृति या व्यापारिक गतिविधियां हैं उनको बनाए रखा जाए। इसीलिए ब्रिटिश समय में अगर हम देखें तो इनर लाइन परमिट है इसकी व्यवस्था को एक तरह से शुरू किया गया। और ये जो इनर लाइन परमिट है ये ब्रिटिश समय का एक कानून है बंगाल ईस्टर्न फ्रंटियर रेगुलेशन 1873, उसके द्वारा एक तरह से जो इनर लाइन परमिट है ये जारी किया जाता है। वर्तमान में अगर हम देखें तो चार राज्यों में एप्लीकेबल है, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड।
आप ध्यान रखें, मणिपुर को इसी साल 1 जनवरी 2020 से शामिल किया गया है। इसके पहले इसमें अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड शामिल थे। इसी संबंध में हमारा क्वेश्चन आप देखें, इनर लाइन परमिट के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। इसे Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 द्वारा निर्धारित किया जाता है। सही स्टेटमेंट है। इसे प्रारंभ से उत्तर पूर्व के चार राज्यों में लागू किया गया है। देखिए, नॉर्थ ईस्ट के जरूर है, चार राज्य में लागू है, लेकिन प्रारंभ से नहीं है, क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया कि जो मणिपुर है ये इसी साल 1 जनवरी 2020 से शामिल किया गया है। तो इसके पहले ये अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड में लागू था। तो ये चारों राज्यों में प्रारंभ से था, ऐसा नहीं है। तो मणिपुर इसी साल शामिल हुआ है, तो इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है। तो यहां पर आंसर क्या है, केवल एक सत्य है। नेक्स्ट हम देखते हैं रिवोक पाथलगाड़ी केसेस अर्ज एक्टिविस्ट। देखिए, पाथलगढ़ी की बात करें तो बेसिकली अगर हम पत्थर और गढ़ना इन दो शब्दों को मिलाते तो उससे ये पत्थलगढ़ी एक तरह से बनता है। तो पत्थर पर एक तरह से खुदाई के द्वारा कुछ लिखना और उसको एक तरह से अलग अलग जगह उपयोग करना, ये पत्थलगढ़ी कहलाता है। तो एक तरह से जो झारखंड में जनजातीय क्षेत्र हैं वहां पर पंचायत के या अन्य जो अधिकार जनजातियों को मिले उनके संबंध में जगह जगह पत्थर लगाकर सूचनाएं दी गई। आप देखें यहाँ पर ये इमेज है, तो ये ग्रीन कलर की जो इमेज का पार्ट है इसको एक तरह से पत्थलगढ़ी कहा जाता है। और इसी के पार्ट पर अगर आप देखें तो आदिवासियों के जो अधिकार हैं उनको लेकर एक तरह से बात की गई। जनजातीय क्षेत्रों में एक तरह से विकास गतिविधियों को बढ़ाने के लिए जब बाहरी लोगों का प्रवेश होने लगा तो ये पत्थलगाड़ी जो मूवमेंट है ये एक तरह से 2016-17 में शुरू हुआ। तो अगर आप ध्यान रखें तो 1908 के पार्ट पर छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट लाया गया था, जिसके माध्यम से उत्तर और दक्षिण छोटा नागपुर और पलामू वहां के इलाकों में जनजातीय जो अधिकार है उनका संरक्षण किया गया। इसी के साथ साथ अगर हम संथाल परगना टेनेंसी एक्ट की बात करें 1949, इससे संथाल परगना क्षेत्र में एक तरह से जो अधिकार है जो पूर्वी झारखंड में है वो जनजातियों को दिए गए। तो इन दोनों एक्ट को आप ध्यान रखें। तो ये जो अधिनियम दोनों हैं वो गैर आदिवासियों के भूमि या व्यावसायिक उपयोग के लिए जब भी कोई जमीन इस इलाके में ली जाएगी तो बिना एक तरह से जो पंचायत है या आदिवासी लोग हैं उनकी मंजूरी के नहीं हो सकता है। तो ये जो कानून है इनमें एक तरह से 2016 के पार पर कुछ संशोधन करने की प्रक्रिया शुरू हुई। उसी का विरोध करने के लिए इस तरह से पत्थरों के माध्यम से जगह जगह शिलाएं स्थापित की गई। तो ये जो जनजातियों का आंदोलन था यही पत्थलगाड़ी आंदोलन कहलाता है। तो पत्थलगड़ी आंदोलन के संबंध में प्री का क्वेश्चन देखें, पत्थलगड़ी आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? तो ध्यान रखें Jharkhand. Bringing life back to Western Ghats grassland. देखिए पश्चिमी घाट की अगर हम बात करें तो पश्चिमी घाट में आप 16 जो फॉरेस्ट है उनके संबंध में सुनते होंगे। जब हम बात करते हैं 16 फॉरेस्ट तो 16 का मतलब एक तरह से तमिल में सोलाई से होता है और इसका मतलब उष्णकटिबंधीय वर्षा वन से है। तो ये प्रमुख रूप से जो 16 जंगल है वो तमिलनाडु और केरल के क्षेत्र में फैले हुए हैं। नीलगिरी, अन्नामलाई, पालनी पहाड़ियां, कालाकादू, मुंडनथुराई और कन्याकुमारी के जो ऊपरी इलाके हैं वहां पर एक तरह से 16 जंगल स्थित हैं। और ये 1500 मीटर से अधिक की ऊंचाई पर जो पर्याप्त नमी होती है वहां पर एक तरह से पाए जाते हैं।
और सामान्य रूप से आप देखें तो इन पहाड़ियों का जो ऊपरी भाग है वो एक तरह से घास के मैदान के रूप में होता है, जिसे 16 घास के मैदान कहा जाता है। तो इनको अगर हम देखें तो इनके लिए टर्म यूज किया जाता है ट्रॉपिकल माउंटेन ग्रासलैंड, यानी एक तरह से उष्णकटिबंधीय पर्वतीय घास के मैदान। तो इस तरह के जो उष्णकटिबंधीय पर्वतीय घास के मैदान ये दुनिया में बहुत ज्यादा नहीं है। अगर हम पूरी दुनिया में देखें तो इस तरह के जो ट्रॉपिकल माउंटेन ग्रासलैंड है, यानी उष्णकटिबंधीय पर्वतीय घास के मैदान, ये दुनिया में कुल घास के मैदान का केवल कितना है, दो परसेंट। और इसमें एक बड़ा हिस्सा कहां पर, हमारे पश्चिमी घाट में केरल और तमिलनाडु का जो शोला फॉरेस्ट का इलाका है उसके आसपास के क्षेत्रों में। तो उसको संरक्षित करने के लिए एक तरह से वहां प्रयास किए जा रहे हैं, क्योंकि ब्रिटिश समय में जब बाहर की प्रजातियां पेड़ की यहां पर लाई गई तो उन्होंने एक तरह से जो यहाँ की अपनी खुद की प्रजातियां पेड़ की उनको समाप्त किया, और उसी के साथ साथ घास के मैदान भी एक तरह से कम किए गए, जिससे चाय या अन्य तरह के जो व्यावसायिक काम है वो किए जा सके, पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके, क्योंकि ये इलाका अगर देखें तो पर्यटन के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो इसी कड़ी में पश्चिमी घाट में जो घास के मैदान है उनको आगे बढ़ाने के लिए या उनको दोबारा वापस लाने के लिए प्रक्रिया की जा रही है। तो इसी के संबंध में हम यहाँ पर प्री का क्वेश्चन आपको देने वाले हैं। आप ध्यान रखें कि जो 16 फॉरेस्ट हैं और उन्हीं के साथ में उनसे जुड़े हुए जो घास के मैदान हैं उनको ओवरहेड वाटर टैंक कहा जाता है, क्योंकि ये क्षेत्र कावेरी डेल्टा की जो प्रमुख नदियां हैं उनके एक स्रोत के रूप में माने जाते हैं। तमिलनाडु और केरल के क्षेत्र में अगर हम देखें तो ये जल के प्रमुख स्रोत के रूप में होते हैं, अगर हम 16 जंगलों की बात करें या इनके आसपास स्थित घास के मैदान, इसीलिए इनको ओवरहेड वाटर टैंक के नाम से भी जाना जाता है। इन 16 जंगलों में अगर हम देखें तो इनका लकड़ी के लिए बहुत महत्व नहीं है, क्योंकि पेड़ यहाँ पर धीमी गति से बढ़ते हैं और जो लकड़ी है वो बहुत ज्यादा मूल्यवान नहीं है। और प्रमुख रूप से देखें तो लकड़ी को यहाँ पर मैच्योर होने में एक सदी या उससे लंबा समय लग जाता है, इसीलिए इसका व्यावसायिक उपयोग ज्यादा नहीं है। लेकिन अगर हम ध्यान रखें तो टूरिज्म के लिए और पानी की आपूर्ति के लिए ये इलाका बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो टूरिज्म के द्वारा कुछ आर्थिक गतिविधियां करना और साथ-साथ आसपास के इलाके में जल स्रोत की शुरुआत के रूप में, यानी जो नदियां उनके उद्गम के इलाके के रूप में इन जंगल और घास के मैदानों का संरक्षण आवश्यक है। तो इसी के लिए प्री का क्वेश्चन आप देखें, उष्णकटिबंधीय पर्वतीय घास के मैदान विश्व में कुल घास के मैदान का लगभग दो परसेंट बनाते हैं, सही स्टेटमेंट है। सोलह वनों के साथ ही उष्णकटिबंधीय पर्वतीय घास के मैदान पश्चिमी घाट में तमिलनाडु और केरल में प्रमुख रूप से विस्तृत हैं, सही स्टेटमेंट है। दोनों सही आंसर आपका डी। नेक्स्ट पर देखिए, Manipur observe eighty first year of women's war. देखिए अगर हम ब्रिटिश समय की बात करें तो 1904 में और 1939 में जो मणिपुर का क्षेत्र है वहां पर महिलाओं के द्वारा जो ब्रिटिश शासन है और जो व्यापारी समुदाय है या वहां पर जो मणिपुर में उस समय के शासक थे उनके खिलाफ महिलाओं के द्वारा एक तरह से आंदोलन किए गए। तो ये 1904 में पहला था, 1939 में दूसरा। और इसको अगर हम देखें तो महिलाओं का युद्ध और मणिपुरी भाषा में इसे अगर हम देखें तो इसको नुपीलान कहा जाता है। तो नुपीलान पहला 1904 में और दूसरा उन्नीस सौ उनतालीस में। तो इसी की एक तरह से 1939 जो दूसरा नुपीलान था, दूसरा महिलाओं का एक तरह से युद्ध माना जाता है, इसे संघर्ष माना जाता है ब्रिटिश शासन के खिलाफ। देखिए 1939 का जो प्रमुख रूप से था वो कहीं ना कहीं चावल की खेती को लेकर संबंधित था। 1904 की अगर हम बात करें तो ये जो श्रमिक हैं एक तरह से जो बंधक बनाकर रखे जाते थे या उनसे जबरदस्ती श्रम कराया जाता था ब्रिटिश समय में, उनसे संबंधित है। 1939 का जो दूसरा एक तरह से नुपीलान या महिलाओं का जो विद्रोह था उसकी एक तरह से इक्यासीवीं जयंती है इस वर्ष, और ये 12 दिसंबर के पार्ट पर एक तरह से मनाई जाती है। तो इसी के संदर्भ में आपको प्री का हम क्वेश्चन दे रहे हैं। नुपीलान दिवस महिलाओं के द्वारा ब्रिटिश शासन तथा तात्कालिक व्यापारिक गतिविधियों के खिलाफ किए गए 1904 और उन्नीस सौ उनतालीस के विद्रोह से संबंधित है। यह विद्रोह निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? तो ध्यान रखें कहां पर आपका ये मणिपुर के पार्ट पर, ये मणिपुर से एक तरह से संबंधित है। तो आंसर आपका क्या हो गया? C. Not in favour of imposing family planning government tells Supreme Court. यहां पर सरकार के द्वारा यह कहा गया है कि जो भारत सरकार है वो उन्नीस सौ चौरानवे का एक जो समझौता है जिसे प्रोग्राम ऑफ एक्शन कहा जाता है, जिसे इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन पॉपुलेशन और डेवलपमेंट में स्वीकार किया गया था, उसमें यह कहा गया था कि जो एक तरह से परिवार नियोजन है उसको बाध्यकारी रूप में लागू नहीं किया जाएगा, क्योंकि भारत ने इस पर हस्ताक्षर किए हैं तो वो बाध्यकारी रूप में परिवार नियोजन लागू नहीं करेगा, परिवार नियोजन को भारत में स्वैच्छिक रूप में ही लागू किया जाएगा। तो यह भारत सरकार के द्वारा कहा गया है। इसी के साथ साथ सरकार ने यह भी कहा है कि 2001 से 11 के बीच में भारत में जो जनसंख्या की वृद्धि दर अगर हम दशकी देखें तो उसमें सबसे ज्यादा एक तरह से कमी आई है। तो ये जो दशकी वृद्धि अगर आप देखें 2001 में कितना था? 21.54, जबकि अगर 2001 और 11 की बात करें तो ये घटकर मात्र रह गया 17.64। तो यहां सरकार का कहना है कि जनसंख्या में कमी है वो स्वयं तेजी से भारत में हो रही है, तो बाध्यकारी किसी भी तरह की फैमिली प्लानिंग का सिस्टम लाने की सरकार का कोई भी प्रयास नहीं है। इसी के संबंध में आप प्री का क्वेश्चन देखें। भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम स्वैच्छिक है। भारत उन्नीस सौ चौरानवे के अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या और विकास सम्मेलन में अपनाए गए प्लान ऑफ एक्शन का हस्ताक्षरकर्ता देश है, जिसमें बाध्यकारी परिवार नियोजन नीति को अस्वीकार किया गया है। सही स्टेटमेंट है। 2001-11 के बीच में भारत की 10 की जनसंख्या वृद्धि दर में सबसे अधिक गिरावट आई है। सही स्टेटमेंट है, तो तीनों सही है, आंसर आपका D. Israel and Bhutan establish diplomatic ties. तो यहां पर आप देखें तो इजराइल के द्वारा यूएई, बहरीन, सूडान, अभी हमने देखा मोरक्को, इसी के साथ साथ भूटान के साथ भी अपने जो राजनीतिक संबंध हैं उनको एक तरह से स्थापित किया गया। अगर हम वर्तमान में देखें तो भूटान ने चौवन देश और यूरोपीय संघ के साथ अपने डिप्लोमेटिक राजनीतिक संबंध बना लिए हैं। आप ध्यान रखें सुरक्षा परिषद के जो पांच स्थायी सदस्य हैं उनमें से किसी के साथ भी भूटान के राजनयिक संबंध नहीं है। यानी अमेरिका की बात करें, यूके की बात करें, हम बात करें फ्रांस की ले लें या चीन की बात करें या रूस की बात करें, तो पांचों में से किसी से भी भूटान के राजनयिक संबंध नहीं है। तो महत्वपूर्ण है इसराइल के साथ जो भूटान ने अपने यहाँ पर संबंध स्थापित किए हैं। इसी के संबंध में आप प्री का क्वेश्चन देखें।
भूटान का किसी भी सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य से औपचारिक संबंध नहीं है, सही स्टेटमेंट है। भारत भूटान के संबंध उन्नीस सौ उनचास की संधि से संचालित होते हैं, जिसे 2007 में संशोधित किया गया। तो भारत भूटान के बीच में जो एक तरह से आपसी संबंध है, 1949 की जो ट्रीटी है, संधि है, उससे संचालित होते हैं। इसमें 2007 में संशोधन किया गया, यानी अपनी विदेश नीति और विदेशी देशों से हथियार खरीदने के लिए एक तरह से भूटान स्वतंत्र है। अब उससे ध्यान ये रखना है कि भारत के जो हित हैं उन पर विपरीत प्रभाव न पड़े। 2007 की संशोधित संधि के बाद भारतीय हितों को देखते हुए भूटान विदेशी संबंध बढ़ा सकता है, जैसा इजराइल के साथ किया है, तथा हथियारों का आयात भी कर सकता है, लेकिन भारतीय हितों को नुकसान नहीं होना चाहिए। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, आंसर आपका डी। कोरल ऑन फायर, यहां पर हम देखें तो ये एक तरह की इंफ्लेमेटरी डिजीज है जो कोशिकाओं की, यानी कोशिकाओं में सूजन आकर एक तरह से जो मृत्यु की घटना है जिसको पायरोप्टोसिस कहते हैं, वो एक तरह से पाया गया है कि जो मूंगा चट्टान है उनके नष्ट होने का एक बड़ा कारण है। और उसके लिए माना जा रहा है कि कुछ इस तरह की प्रक्रियाएं हो रही हैं जो वर्तमान में पर्यावरणीय समस्याएं हैं उनके कारण एक तरह से जो मूंगा चट्टाने हैं, ध्यान रखें मूंगा चट्टानों में कुछ इस तरह के सूक्ष्म जीव होते हैं जो मूंगा चट्टानों को एक तरह से भोजन उपलब्ध कराते हैं, तो उनकी अगर मृत्यु होती है तो जो मूंगा चट्टानें हैं वो पूर्ण रूप से समाप्त हो सकती हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो इसी कारण से जो पायरोप्टोसिस प्रोसेस है वो एक तरह से न्यूज में है। इसी पायरोप्टोसिस प्रोसेस के आधार पर हम प्री का क्वेश्चन देखते हैं। कोरल फायर का संबंध है पायरोप्टोसिस से, जिसमें कोशिका की मृत्यु रोगजनक संक्रमण के कारण होती है और मूंगा चट्टानें नष्ट हो जाती हैं। नेक्स्ट उसको देखें तो ये जम्मू कश्मीर में जो रोशनी एक्ट है उसके संबंध में है। ध्यान रखें इसको रोशनी एक्ट जरूर कह दिया जाता है, लेकिन असली में Jammu Kashmir state land vesting of ownership right to occupants act 2001 है, जब जम्मू कश्मीर पूर्ण राज्य होता था, अब तो केंद्र शासित प्रदेश के रूप में है। तो 2001 में यह कानून लाया गया था और उद्देश्य यह था कि जो भी नहरों में प्रमुख रूप से जमीन के क्षेत्र हैं जो लोगों के द्वारा गैर कानूनी रूप से नियंत्रित किए गए हैं, और ये बड़ा इलाका था, लगभग 20 लाख इस तरह की नहरें थी और लगभग 2.5 लाख एकड़ का इलाका था, तो इनको अगर एक तरह से सरकार अपने नियंत्रण में लेगी और जो इसका अधिकार चाहते हैं अगर उनको देगी, तो जम्मू कश्मीर की उस समय की सरकार को यह अंदाज था कि लगभग पच्चीस हजार करोड़ रुपए प्राप्त होंगे और इससे ऊर्जा क्षेत्र में जम्मू कश्मीर में बड़ा विकास किया जा सकता है। और उसी संबंध में एक तरह से अगर हम वर्तमान में देखें तो ये इसी रोशनी एक्ट का जो पार्ट है वो उससे संबंधित है। तो भूमि सुधार जरूर है, लेकिन असली उद्देश्य था ऊर्जा क्षेत्र में जम्मू कश्मीर में सुधार करना। तो रोशनी एक्ट के संबंध में हम प्री का क्वेश्चन देते हैं। जम्मू और कश्मीर का रोशनी एक्ट 2001 संबंधित है ऊर्जा क्षेत्र में सुधार के लिए संसाधन जुटाना, सही है, सार्वजनिक भूमि क्षेत्र में सुधार करना, प्रमुख रूप से अनधिकृत कब्जे की नहरों के क्षेत्र को निगमित करना। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर आपका डी। ये हमारा 13 दिसंबर 2020 का समाचार विश्लेषण था। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से प्रस्तुत करते रहेंगे। प्री और मेंस के जो क्वेश्चन दिए गए उनकी आप प्रैक्टिस करें। BYJU'S government exam prep channel को आप बेहद पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.